गुरु, जिसको हमने उपदेशक समझा, गुरु के उपदेश से जीवन बदलता है, गुरु के विचार से हमारे जीवन में rupantaran आता है। मगर मैं आपको कहूँ, मेरे जीवन का अनुभव कुछ और ही रहा। गुरु सिर्फ अपने विचार या उपदेश आपको नहीं देता, वरन वो अपने बीइंग का एक हिस्सा आपके साथ जोड़ता है। जब गुरु आपको दीक्षित करता है तो उसके जीवन की ऊर्जा आपके जीवन ऊर्जा से जुड़ती है। मुझे एक सुंदर सूफी कहानी याद आती है। एक बार एक गुरु ने अपने तीन शिष्यों से कहा कि तुम्हारी शिक्षा पूरी हुई और मैं अपनी तरफ से तुम्हें एक उपहार भी देता हूं। तो वो तीनों शिष्यों ने कहा कि जी बताएं। तो गुरु ने कहा कि ये सत्रह ऊंट हैं जो तुम तीनों को आपस में बांटने हैं। तो कैसे बांटने हैं? तो सबसे पहले जो मेरे पास शिष्य आया था, सबसे पुराना शिष्य जो है, वो इसमें से आधे ऊंट रखेगा। फिर जो उसके बाद उससे जो छोटा शिष्य है बीच में जो है वो उसका एक तिहाई रखेगा, और फिर जो सबसे छोटा है वो उसका नवा हिस्सा रखेगा। अब ये बड़ी गणित की पहेली हो गई। सत्रह ऊंट हैं, गुरु इतना कह करके चले गए। गुरु वही होता है जो आपको मुश्किल में डालता है और उसे पता है कि उस उस मुश्किल के हल तक पहुंचने में आपके भीतर का विवेक जागेगा, तो वो परिस्थिति ऐसी निर्मित कर देता है। तो गुरु ने कहा कि तुम बांट लेना, गुरु जी चल दिए। अब ये तीनों तो बड़े परेशान हुए। इन्होंने कहा कि कहते हैं कि सबसे बड़ा जो है उसको इन सत्रह ऊँटों में से आधे ऊँट दे दे तो सत्रह के आधे कैसे होंगे? भाई सोलह होते तो आठ आठ हो जाते, अठारह होते तो नौ नौ हो जाते, ये कैसे होगा? सत्रह के आधे कैसे करें? फिर एक तिहाई किसी को दिया जाए, फिर उसका नवा हिस्सा किसी को दिया जाए। अब ये बड़ी मुश्किल हो गई, गणित में वो उलझ गए। मगर उनके गुरु सामने खड़े रह करके मुस्कुरा रहे थे। तो उनके गुरु उनको कुछ समझाना चाहते थे। तो उनको गुरु ने कहा कि ये हल नहीं हो रहा है। बोले नहीं हो रहा है। तो गुरु ने कहा कि एक काम करो, मेरे पास एक ऊंट और है, तुम इसे साथ में जोड़ लो, पर यह मेरा ऊंट है। तो उन्होंने कहा कि अगर इसे जोड़ लेंगे तो फिर आपके पास ऊंट नहीं रहेगा। गुरु ने कहा नहीं, मेरे पास जो है वो घटता नहीं, वो उतना ही होता है और तुम्हारे जीवन की समस्याएं भी हल हो जाती हैं। उन तीनों के कुछ समझ नहीं आया। गुरु ने कहा करो तो मैं जो कह रहा हूं। तो उन्होंने गुरु के ऊंट को अपने साथ शामिल किया तो वो सत्रह के अठारह ऊंट हो गए। गुरु ने कहा बांट लो, मेरा ऊंट मेरे पास अपने आप आ जाएगा। उन्होंने कहा कि ठीक है। तो अठारह में से आधे नौ ऊंट उन्होंने सबसे बड़ा जो शिष्य था, पुराना था, उसको दिए, आधे उसको देना थे। फिर एक तिहाई, मतलब अट्ठारह का एक तिहाई छः, छः तिहाई अट्ठारह, तो छः ऊंट उन्होंने दूसरे शिष्य को दिए। फिर दो क्योंकि अठारह का नवा हिस्सा दो होता है, दोनों में अठारह, तो दो उन्होंने दो ऊँट तीसरे शिष्य को दिए। अब आप हिसाब लगाइए, पहले को उन्होंने नौ दिए, अठारह के आधे नौ तो नौ, फिर दूसरे को उन्होंने छः दिए तो नौ और छः पंद्रह, और तीसरे को उन्होंने दो दिए, कितने हो गए? सत्रह। फिर एक ऊँट बच गया और गुरु ने अपने ऊँट को वापस अपने पास बुला लिया। ये है गुरु की महिमा। गुरु जो आपको अपने जीवन से जोड़ देता है, उसका जीवन आपसे जुड़ जाता है। गुरु का मतलब जो आपको दीक्षा दे दे, मंत्र दे दे या उपदेश दे, यहाँ बात पूरी नहीं होती। गुरु का तो जीवन ही आपके अंतरतम के साथ एक हो जाता है और फिर भी गुरु के साथ कुछ घटता नहीं है। गुरु में कुछ कम नहीं होता, वो जैसा है वो वैसा ही रहता है और आपके जीवन की बात बन जाती है। मेरा निवेदन है कि जो निगुरे रह गए हैं वो अपने जीवन में गुरु जरूर ढूंढे। गुरु जो जुड़ता है आपकी समस्या हल कर देता है और उसका कुछ भी घटता नहीं है। वो बहुत कुछ देता है मगर उसका कुछ घटता नहीं, वो वैसा के वैसा ही बाहर हो जाता है और आपका जीवन निखर जाता है, संवर जाता है। आप वहाँ पहुँच जाते हैं अपने स्वभाव में जहाँ पहुँचने के लिए इस जीवन में आए हैं। गुरु जरूर बनाए।